आज हम बनाने जा रहे हैं amritsari nutri kulcha. ये एक कंप्लीट मील है। उसके लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। ऑयल दो से तीन टेबलस्पून, न्यूट्री हमने सौ ग्राम लिए हैं, चंक्स लिए हैं इसके, दो मीडियम साइज़ के प्याज बिल्कुल बारीक कटे हुए, दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक कटे हुए, एक tablespoon ginger garlic paste, Shimla मिर्च एक मीडियम साइज़ की वो भी बारीक कटी हुई, दही तीन टेबलस्पून, soya sauce एक tablespoon, red chilli sauce एक टीस्पून, ग्रीन चिल्ली सॉस एक टीस्पून, धनिया पाउडर एक टीस्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, नमक स्वाद अनुसार या एक टीस्पून, जीरा एक टीस्पून, रेड चिल्ली पाउडर हमने ये देगी मिर्च ली है हाफ टी स्पून, क्योंकि हम इसमें सॉसेज का भी यूज़ कर रहे हैं, वो भी तीखी होती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चंक्स को बॉईल करेंगे। कढ़ाई में हमने चार कप पानी डाला है। इसको पानी को हम बॉईल होने देंगे और गैस को हमने मीडियम फ्लेम पे रखा है। पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें soya chunks डालेंगे। हमने बड़े soya chunks लिए हैं, आप छोटे भी डाल सकते हैं। हमने इसमें नमक नहीं डाला, अगर आप चाहें तो इसमें नमक डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट तक इसे पकने देंगे ताकि soya chunks नरम हो जाएं। गैस को फुल पे ही रखना है, बीच बीच में स्टर करते रहना है। न्यूट्री को बॉयल होते चार मिनट हो गए हैं। ये देखिए नरम हो चुकी है। अब गैस करेंगे बंद। अब इसको छान लेंगे और फिर इसको नल, नल के नीचे रख के अच्छे से खुले पानी में अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसकी स्मेल पूरी तरह से निकल जाए। न्यूट्री को हमने नलके के नीचे रख के अच्छे से वॉश कर लिया ताकि इसकी सारी स्मेल निकल जाए। अब इसको एक साइड में रख देंगे, इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। उतनी देर हम मसाला तैयार कर लेते हैं। गैस पे पैन रखेंगे और मीडियम हीट पे रखेंगे। अब इसमें तीन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। तेल हल्का गर्म हो गया। अब इसमें सबसे पहले जीरा डालेंगे और जीरे को तड़कने देंगे। गैस मीडियम पे ही रखनी है। पंद्रह बीस सेकंड हो गए हैं, जीरा अच्छे से तड़क गया। अब इसमें प्याज कटा हुआ डालेंगे और इसको भी हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। प्याज हल्का गुलाबी हो गया। अब इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल देंगे।
और उसको भी दो तीन मिनट के लिए भुनेंगे। गैस बीच बीच में लो मीडियम पे करते रहेंगे अपने हिसाब से। लहसुन अदरक भी हमारा भुना गया। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे और साथ ही ये कटी हुई शिमला मिर्च भी डाल देंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी पक के, इसका फ्लेवर अच्छा आता है। लगातार स्टर करेंगे। इसको अच्छे से भूनना है तकरीबन पाँच सात मिनट तक। तीन चार मिनट हुए हैं भूनते टमाटर को भी। अब इसमें सूखे मसाले भी डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला। गरम मसाला मैंने एक टीस्पून डाला है। मैंने पहले आपको हाफ टी स्पून बोला था, लेकिन एक डाला मैंने। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको अभी और भुनेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल देंगे क्योंकि मसाला हमारा नीचे लग रहा है, थोड़ा सूख रहा है। अब गैस सिम पे करके इसमें दही भी मिक्स कर देंगे। दही को सिम पे ही करके गैस को मिक्स करना है, नहीं तो दही फट जाएगा। और कड़छी चलानी है फटाफट। मसाले को भूनते सात मिनट हो चुके हैं। अब इसे दो तीन मिनट और भूनेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। ऐसे दबा के इसको ऐसे मिक्स करना है। मसाले ने तेल छोड़ दिया। अब इसमें हम ये तीनों सॉस डालेंगे। soya sauce ये मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि इसका कलर अच्छा आए न्यूट्री का। ग्रीन चिल्ली सॉस, इसमें मिर्ची का फ्लेवर अच्छा आएगा इससे। मैंने लाल मिर्च कम डाली है। रेड चिल्ली सॉस मिक्स करेंगे अच्छे से। अब साथ में ये न्यूट्री भी जो बॉईल करके हमने रखी थी ये भी डाल देंगे। थोड़ा हरा धनिया डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे सबको और गैस मीडियम पे कर देंगे। नमक हमने चेक किया है, थोड़ा कम लग रहा है, तो इसमें हम आधा टीस्पून और डालेंगे। आप भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं।
मिक्स करेंगे अच्छे से। तीखा भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ज़्यादा तीखा खाते हैं तो और मिर्ची ऐड कर सकते हैं इसमें। न्यूट्री डाल के हमने पाँच मिनट पकाया है। अब इसमें हम एक कप पानी डालेंगे, क्योंकि इसे हमने कुलचे के साथ खाना है, थोड़ा ग्रेवी वाला होना चाहिए। गैस फुल पे कर देंगे और उबाल आएगा तो गैस कम कर देंगे। ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब गैस बिल्कुल सिम पे कर देंगे और इसको ढक देंगे और पाँच से सात मिनट तक इसे पकाएंगे ताकि सब मसाले आपस में मिक्स हो जाएं। न्यूट्री को ढक के हमने छः सात मिनट पकाया है। हमारी न्यूट्री तैयार है। ये देखिए पूरी तरह से बन गई, ग्रेवी भी अच्छे से मिक्स हो गई। अब गैस करेंगे बंद और इसको ढक के एक साइड में रख देंगे। तब तक हम कुलचे को मक्खन लगा के सेक लेते हैं। गैस पे तवा रखेंगे, तवे को थोड़ा गर्म होने देंगे। गैस मीडियम पे हमने रखी है। तवे पे थोड़ा बटर डालेंगे और उसके ऊपर ऐसे कुलचा सेक लेंगे। अब गैस लो पे कर देंगे और इसको धीरे धीरे से सेकेंगे। दोनों तरफ से सेकना है। दोनों तरफ से कुलचा सेक चुका है। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। कुलचे भी हमारे तैयार हैं और न्यूट्री भी तैयार है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। गैस करेंगे बंद। तो ये रही हमारी आज की रेसिपी amritsari nutri kulcha. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें अपना फीडबैक दीजिए और हमें बताइए कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी। हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.